हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल UP Pathshala पर। मैं दीपक पाल। जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं आपको यूपी टेट के लिए पर्यावरण की श्रृंखला करा रहा हूं और उसी क्रम में आज आगे बढ़ते हैं। वही मैं लेकर आया हूं आपके लिए UP TET 2016 का पेपर। ठीक है, यूपी टेट में पूरी तरीके से ये पेपर आया था, मैं इसलिए आपको करा दे रहा हूँ कि आपको थोड़ा इन वीडियो से एक आइडिया लगेगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। लेकिन 2016, 17 तक, 18 तक बहुत अच्छी तरीके से हुआ भाई, ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से यही पैटर्न आता रहा। लेकिन जब लास्ट बार वाला जो आपका इस बार से पहले वाला यूपी टेट था, वहाँ पर पर्यावरण में अमूलचूल परिवर्तन हुए। ठीक है, उसमें विज्ञान का वेटेज ज़्यादा बढ़ा दिया। जो पर्यावरण से अदर सब्जेक्ट थे, जिसमें विज्ञान आ गई है आपकी, भारतीय भूगोल आ गई है, संविधान आ गई, इनके खंड रख दिए गए थे। ठीक है, वो हो जाता है, लेकिन मैं आपको वो भी लेकर चलूँगा। लेकिन उससे पहले ज़रूरी है कि आपके साथ पेपर भी समय समय पर डिस्कस होते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहले ये वही प्रेक्षण विधि की सीमाएं हैं। यह विधि मितव्ययी नहीं है। इस विधि में प्रेक्षण सूक्ष्मता से न करने पर प्राप्त परिणाम अधिक वैध विश्वसनीय नहीं होते। इस विधि से व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन संभव नहीं है। या डी उपरोक्त सभी। तो भाई आपने अगर प्रेक्षण विधि के बारे में पढ़ा होगा तभी आप इस प्रश्न को कर पाओगे। ठीक है, होता है क्या, जो पर्यावरणीय अध्ययन होता है ना, उसमें ये क्वेश्चन आते हैं। आपने देखा होगा सिलेबस, उसमें आपको कंटेंट वाइज दे रखा है ये वाला भाग भी। ठीक है, तो दोस्तों मैं थोड़ा सा आपसे प्रेक्षण विधि के बारे में डिस्कस कर लेता हूँ। देखो दोस्तों, जो प्रेक्षण विधि होती है वह बहुत ही खर्चीली होती है। ठीक है, अगर हम इसे सरल भाव से नहीं करेंगे प्रेक्षण विधि को, तो क्या होगा, हमें परिणाम विश्वसनीय नहीं प्राप्त होगा। ठीक है, और वो वैध भी नहीं माना जाएगा जब विश्वसनीय प्राप्त नहीं होगा। तो इस प्रकार क्या होगा, जब प्रेक्षण विधि क्या होती है दोस्तों, देखो प्रेक्षण विधि क्या होती है, खर्चीली होती है, खर्चीली होती है। ठीक है, अगर हम विश्वसनीय और सरल तरीके से नहीं करेंगे तो हमें उसका कैसा परिणाम मिलेगा, अविश्वसनीय मिलेगा। तो वो किस प्रकार होगा, वो वैध भी नहीं होगा। ठीक है, इससे क्या होगा, व्यक्ति का आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन भी हम नहीं कर पाएंगे। तो देखो भी चार ऑप्शन हो रहा है, सही है ना, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या है, बताइए भाई। इकोसिस्टम आपने पढ़ा है, मैंने आपको पीछे भी जब आपको एस सी आर टी कराई है भाई, सिक्स टू एट तक की जो बुक होती है उसका आपको सार कराया है, उसमें भी मैंने आपको इकोसिस्टम पढ़ाया है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट देख लेना। तो इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या है ये आपसे पूछा है, बताइए भाई। ऑप्शन आप देख लीजिए चारों, ठीक है, क्योंकि टाइम वेस्ट होता है।
तो भाई हमने इकोसिस्टम में पढ़ा था, इकोसिस्टम में क्या पढ़ा था भाई, इसके अंतर्गत क्या होता है, जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र होता है, ठीक है। जो जीव समुदाय होता है, जीव समुदाय के अंदर सब पेड़ पौधे मानव वगैरह सब आ जाते हैं, तो उसके वातावरण का जो संतुलित तंत्र होता है, इसमें जीवधारी अपने वातावरण से हमेशा इंटरेक्शन करते रहते हैं। क्या करते रहते हैं दोस्तों, क्रिया करते रहते हैं, तो इसे क्या कहते हैं हम, इकोसिस्टम कहते हैं। अब आप देखिए इसमें क्या होता है, इकोसिस्टम जीव समुदाय उसके वातावरण के बीच आपस में क्रियाएं होती रहती है, तो इसका ऑप्शन एक ही आपको दिखाई दे रहा होगा, फोर्थ, जीव समुदाय उसके वातावरण का संतुलित तंत्र बना रहता है, अंत्य क्रिया होती रहती है उनके बीच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ है, बताइए अभी सबसे बड़ा लाभ क्या है। देखिए भाई, मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ है कि जो हमारे हाथ होते हैं वे स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क की आज्ञा अनुसार कार्य कर सकते हैं। आप देखना, जब आप अपने आप को फील करके देखिए, आप चल के देखिए, आपकी क्या मानव के अनुसार कोई चार पैरों वाला कार्य कर सकता है? उसके हाथ ही नहीं होते, वो हाथ की तरह कार्य नहीं कर सकता। दो पैरों पर चलने का ही हमारा परिणाम है कि हम हाथ से लिख पाते हैं, ठीक है, सारी क्रियाएं कर पाते हैं। ये क्या है, सब दो पैरों पर चलने की वजह से ही है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन, ठीक है। नेक्स्ट है, भूकंप की तीव्रता मापने के यंत्र को क्या कहते हैं, बताइए भाई। चार ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। तो भूकंप की तीव्रता मापने के यंत्र को क्या कहते हैं बच्चा? तो दोस्त भूकंप की जो तीव्रता होती है मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं हम, सिस्मोग्राफ कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टू। सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है? दोस्तों देखिए भाई, आपको ग्रह जरूर पता होने चाहिए। ये मान लीजिए ये सन है अपना, ठीक है, तो सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है बताइए। देखिए भाई, सूर्य के निकट होता है बुध, ठीक है। आपको एक एक छोड़ते हैं, बुध के बाद क्या आता है, बृहस्पति, बृहस्पति को छोड़ दीजिए, फिर शुक्र लिखिए। आपको टेक्निक बता रहा हूँ। शुक्र के बाद क्या आती है दोस्तों हमारी, पृथ्वी आती है। पृथ्वी के बाद बताइए, क्रम बताइए, बुध शुक्र पृथ्वी, इसके बाद क्या आता है, एक दिन छेक के पृथ्वी के बाद दोस्तों क्या आएगा, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मंगल, मंगल के बाद बुध छोड़ो बृहस्पति, फिर शनि, अरुण, वरुण, ठीक है। तो ये क्रम होता है। अब बस मेनली क्वेश्चन इनसे बनते हैं। पृथ्वी के निकटतम ग्रह कौन सा है दोस्तों, शुक्र है। और सूरज के निकटतम कौन है, बुध है। सबसे छोटा भी ग्रह कौन सा, बुध है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, सही है बच्चा, याद रखना। तो सूरज से निकटतम ग्रह कौन सा हो गया, बुध, फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गिर राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? बताइए भाई। गिर शेरों के लिए, तो एक ही राइट ऑप्शन हो जाता है इसका दोस्तों, गुजरात। ये एशियाई बब्बर शेरों के लिए प्रसिद्ध है गिर राष्ट्रीय पार्क। कहाँ है दोस्तों गिर राष्ट्रीय पार्क? एशियाई बब्बर शेरों के लिए प्रसिद्ध है गिर राष्ट्रीय पार्क। नेक्स्ट है, निरीक्षण विधि की विशेषता नहीं है। बताइए भाई, आपको प्रेक्षण विधि पढ़ी थी, ये विधियाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्वेश्चन बन सकता है एक या दो, हमेशा एक या दो प्रश्न बनता बनता है। तो निरीक्षण विधि क्या है भाई? नहीं है दोस्तों। देखो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसका राइट आंसर है कि बाल केंद्रित विधि है, नहीं है भाई। निरीक्षण में क्या बालकों का निरीक्षण होता है, अध्यापकों का निरीक्षण होगा। आपने सुना होगा कि टीम आ रही है बाहर से, ठीक है। अभी भाई हमारी नई नई ज्वाइनिंग हुई है उनहत्तर हज़ार के अंदर, एक साल हुआ है, अभी होने वाला है। तो क्या होता है, निरीक्षण के लिए बाहर से टीम आती है, तो वहाँ हमारे अध्यापकों का निरीक्षण होता है, विद्यालय का निरीक्षण होता है, विद्यालय के रजिस्टर देखे जाते हैं, एमडीएम रजिस्टर देखा जाता है, उपस्थिति पंजिका देखी जाती है, और क्या देखा जाता है भाई, एमडीएम के अंतर्गत जो कार्य हो रहे हैं विद्यालय में, आप सभी जानते हैं क्या होता है कि एक मेन्यू बना होता है, मेन्यू के अनुसार बच्चों को प्रतिदिन खाना दिया जाता है। सोमवार के दिन फलों का वितरण होता है, बुधवार के दिन दूध का वितरण होता है, तो ये सबका निरीक्षण होता है, ठीक है। तो इसमें बाल केंद्रित विधि नहीं है, वही निरीक्षण विधि। अगर आप ठीक से पढ़ोगे तो इजीली कर लोगे। बाकी तीन ऑप्शन इसके राइट हैं बिल्कुल। ये एक मनोवैज्ञानिक विधि भी है, यह प्रत्यक्ष अनुभवों पर आधारित भी है, यह विधि विभिन्न सर्वेक्षणों द्वारा अपनाई भी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण है। बताइए भाई, ये 2016 का है भाई, UP TET 2016 का, देखते रहिए आप। अगर आपको वो पर्यावरण अध्ययन से भी क्वेश्चन दे देते हैं दो तीन, तो आपको घबराना नहीं है, ईजिली आराम से कर सकते हो आप। पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण है, बताइए भाई क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। आपको एक ट्रिक बता देता हूँ, अगर क्वेश्चन ना आए और उसमें तीन ऑप्शन जो है वो कोई निगेटिव सेंस नहीं देते हैं, जैसे बच्चों को डंडे से पीट रहे हैं या भगा दे रहे हैं, अगर वैसी कोई अनुभव नहीं हो हमें तो ये सभी ऑप्शन राइट होता है। तो पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण क्या है, ये सभी हैं, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परितंत्र में तत्वों का चक्रण कहलाता है, क्या कहलाता है भाई बताइए। किसी परितंत्र में तत्वों का चक्रण कहलाता है जीव भू रासायनिक चक्र, भूवैज्ञानिक चक्र, रासायनिक चक्र, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा ए। किसी परितंत्र में जो तत्वों का चक्रण होता है वह जीव भू रासायनिक चक्र कहलाता है। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन के प्रेरणा है, बताइए भाई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सुंदरलाल बहुगुणा। बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है ये चिपको आंदोलन, ठीक है। उत्तराखंड से संबंधित था, जहाँ पेड़ों को काटने से जब काट रहे थे वहाँ के कुछ लोग, तो क्या हुआ, इन्होंने आके वहाँ की जो महिलाएं थी बहुत सारे पेड़ों पर चिपक गई थी, ठीक है। यही घटना क्या थी, उसे प्रेरित किसने किया था? सुंदरलाल बहुगुणा जी ने उसके ऊपर पर्यावरण बचाओ में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रखी है। इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति है, बताइए भाई इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या है? तो दोस्तों इंसुलिन की जो रासायनिक प्रकृति होती है वह होती है प्रोटीन। क्या होती है दोस्तों? प्रोटीन, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है, किससे होता है अभी पौधों में अर्धसूत्री विभाजन? तो दोस्तों ये होता है पराग कोश से। किससे होता है दोस्तों? पराग कोश से। नेक्स्ट है, जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता है, आपको पढ़ा चुका हूं मैं भाई, अगर आपने सिक्स से एट की एस सी आर टी का सार नहीं देखा तो आप देखिए। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता दोस्तों शाकाहारी होते हैं, शेर वगैरह, ठीक है, चीता दोस्तों सॉरी, प्राथमिक उपभोक्ता का वह अंतिम उपभोक्ता होते हैं। थोड़ी बोलने में मिस्टेक हो गई है, उसके लिए मैं शर्मिंदा चाहता हूँ। तो दोस्तों क्या होगा इसका? जैव समुदाय में जो पौधे उत्पादक होते हैं तथा इनके द्वारा भोजन प्राप्त करते हैं वे शाकाहारी होते हैं। ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि है, बताइए भाई, आपको तो पता होगा। अभी जब कोविड नाइन्टीन चल रहा था बहुत ज़्यादा इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है दोस्तों। इसका हो जाएगा पैरासीटामोल, ठीक है। दो प्रकार की आती है, डोलो 500 आती है जो बच्चे वगैरह उन्हें देने के लिए, एक डोलो 650 भी आती है, डोलो नाम से ही बोल देते हैं इसे, पैरासीटामोल ही वो होती है। दही निर्माण हेतु कौन से सूक्ष्म जीव उत्तरदायी हैं? सूक्ष्म जीवी उत्तरदायी हैं, बताइए भाई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लैक्टोबैसिलस, ठीक है, 135 का फोर्थ। मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की? भाई किस वैज्ञानिक ने की आप सब जानते होंगे, लैंडस्टीनर ने की। चार प्रकार के होते हैं, ए वर्ग, बी वर्ग, ओ वर्ग एंड ए बी वर्ग, ठीक है। डोनर देखिए आप, डोनर कौन सा होता है? सर्वग्राही, सर्वदाता, ये चीज़ भी दोस्तों आपको पता होनी चाहिए। प्याज, आलू, अदरक हैं, भाई क्या है ये? जड़ है, तना है, अपस्थानिक जड़ें हैं या शल्क पत्र है, बताइए भाई क्या है? तो पौधे के तने का वह भाग जो भूमि के अंदर पाया जाता है क्या कहलाता है दोस्तों? तना कहलाता है, ठीक है। जैसे हल्दी, केला, ठीक है, आलू, लहसुन, अदरक, अरवी जो हैं आदि भूमिगत तने होते हैं। तो क्या है दोस्तों? तना है, ठीक है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बी टू। एक कोशीय सूक्ष्म जीव है, एक कोशीय क्या है भाई? आपने अगर एस सी आर टी की साइंस की बुक पढ़ी होगी आप इजीली कर लोगे, एन सी आर टी की भी, ठीक है। एक कोशीय सूक्ष्म जीव है, बताइए।
जो एक कोशीय सूक्ष्मजीव होते हैं वो दोस्तों प्रोटोजोआ संघ होते हैं, ठीक है। इसमें कौन कौन से होते हैं, ऑप्शन बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा पैरामीशियम। क्या हो जाएगा? पैरामीशियम, ठीक है। इसके अन्य उदाहरण भी होते हैं, जैसे दोस्तों यूग्लीना ले लीजिए आप, प्लाज्मोडियम ले लीजिए, ठीक है, अमीबा ले लीजिए। ये क्या है, मेन मेन ये एक कोशीय जीव होते हैं। देखिए भी कौन कौन से होते हैं बता देता हूँ आपको। यूग्लीना हो गया एक, यूग्लीना, ठीक है दोस्तों, यूग्लीना हो गया। दूसरा देख लेते हैं अमीबा, अमीबा भी क्या है, एक, एक कोशीय होते हैं। तीसरा भी देख लेते हैं, तीसरा क्या हो जाएगा, प्लाज्मोडियम। ये दोस्तों बूझे जाते हैं, मैं आपको इसलिए लिखवा दे रहा हूँ, प्लाज्मोडियम। थोड़े दोस्तों लिखने में समस्या है बस, ठीक है, प्लाज्मोडियम समझ लेना। ये दोस्तों यूग्लीना है, अमीबा है, प्लाज्मोडियम है, ये भी क्या है, एक कोशीय जीव होते हैं, ठीक है। निम्न में से कौन सा पादप उत्पाद साबुन का विस्थापन है, बताइए भाई। तो दोस्तों ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, रीटा। रीटा जो होता है साबुन का विस्थापन है, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाहिनी इंद्रियों में से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है? आपको पता है कि आजकल चर्चा में क्या है भाई, या तो इलेक्ट्रिक है या सीएनजी है। जो जिस प्रकार से पेट्रोल और डीजल के प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं उसी प्रकार से इनके प्रति लोगों का प्रेम बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों जो पर्यावरण स्नेही माना जाता है आजकल वह है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, इसे कहते हैं सीएनजी। सीएनजी की फुल फॉर्म होती है कंप्रेस्ड, संपीड़ित मतलब कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है। अब देख लीजिए जो द्रवित पेट्रोलियम गैस होती है इसे कहते हैं लिक्विफाइड, द्रवित माने लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। इसका प्रयोग हम रसोई घरों में करते हैं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा आपका फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। इनके फुल फॉर्म भी याद करना आप एलपीजी की और सीएनजी की। गैसीय अपशिष्ट है, वे गैसीय अपशिष्ट कौन कौन से होते हैं दोस्तों? लकड़ी, कोयला से जलने वाला धुआं क्या होते हैं दोस्तों? गैसीय अपशिष्ट हैं। निम्नलिखित में से कौन से पौधे दूर दूर प्रसारित होंगे, बताइए भाई। दोस्तों दूर दूर जो होंगे वे फल के द्वारा प्रकटित पौधे होंगे, ठीक है। पक्षी प्राय क्या करते हैं, भोजन की तलाश में एक स्थान दूसरे स्थान पर जाते हैं। इस क्रम में वे ऐसे पौधों के फलों को खाते हैं जिनका परागण फल के कीट द्वारा होता है। तो इस प्रकार फल द्वारा पौधों के परागण की सीमा क्या होती है दोस्तों? सर्वाधिक होगी, ठीक है। जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो कहलाता है भाई मैंने कराया आपको सार में बिल्कुल क्वेश्चन डिट्टो आया है, अगर आपने ठीक से वो वीडियो देखी होगी तो आप करोगे। तो उसे कहते हैं दोस्तों सहभोजी। जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव के प्रभावित किए हुए तो उसे क्या कहते हैं हम? सहभोजी कहते हैं। जैसे फर्न व आर्किड के पौधे होते हैं, ये वृक्षों पर वृद्धि करते हैं परंतु ये हानि नहीं पहुंचाते, ठीक है। जब मोर सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधों को खाते हैं तो मोर का पोषण तल है। बताइए भाई, मैंने बिल्कुल चित्र के माध्यम से आपको ये चीज़ समझाई है, बिल्कुल भाई।
खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ। देखो जब मोर सांप को खाता है, मोर सांप को खाता है तो वो क्या होगा, पिरामिड के शीर्ष पर होगा। जब मोर सांप को खाता है तो मोर सांप से ऊपर हुआ, सांप कीड़ों को खाता तो उससे नीचे हुआ मोर से, और कीड़े हरे पौधों को खाते तो वो और नीचे हुए। तो इस प्रकार क्या होगा दोस्तों, सबसे ऊपर होगा, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन। निम्न में से कौन सा कायांतरित सेल का उदाहरण है? दोस्तों क्वेश्चन पूछते हैं कायांतरित रूपांतरित, तो कायांतरित सेल का उदाहरण पूछा है दोस्तों। जो संगमरमर है एक कायांतरित चट्टान है, यह चूना पत्थर के कायांतरण से बनता है। जो किसी चीज़ से बनना है उन्हें कायांतरित सेल कहते हैं। तो कहते हैं दोस्तों संगमरमर क्या होता है, चूना पत्थर के, जो चूना पत्थर नहीं होता है आपको जो पत्थर मिलता है घरों में भाई, इससे खदान होता है, फिर अच्छे से धुलाई होती है, तो इस प्रकार रूपांतरित होकर कायांतरित सेल में परिवर्तित होता है संगमरमर, ठीक है। महासागरों में निम्न में से कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो दोस्तों महासागरों में N A C L sodium chloride, N A मतलब सोडियम, सी एल माने क्लोराइड, एन ए पे पॉजिटिव चार्ज, सी एल पे निगेटिव चार्ज, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो सोडियम क्लोराइड इसका आंसर हो जाएगा। राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? दोस्तों उपराष्ट्रपति करता है, वह राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, ठीक है। उपराष्ट्रपति याद रखना। निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? बताओ भैया, जलोढ़ है, काली है, ऑप्शन आपके सामने खुला हुआ है। जलोढ़ मिट्टी का विस्तार जो है वही भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है, ठीक है। काली मिट्टी तो कपास के लिए प्रचलित है, याद रखना। जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधों पर निर्भर होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रथम चरण उपभोक्ता मैंने पढ़ाया है। अगर आपने सार वाली वीडियो, वो 25 मिनट की वीडियो देखी है तो आप कमाल कर जाओगे भाई इस पेपर में, बिल्कुल ठीक है। फ्लैग क्या है? फ्लैग, फ्लैग दोस्तों जो है एक जीवाणु रहित बीमारी है, ठीक है। इससे क्या होता है, यह है बैसिलस पेस्टिस नामक जीवाणु से जो फ्लैग होता है, ठीक है, ये दोस्तों बैसिलस, बैसिलस पेस्टिस, पेस्टिस नामक बीमारी से फैलता है, ठीक है बच्चा। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। और कैसा है ये? जीवाणु जनित बीमारी है, इससे शरीर पर फ्लैग का बैक्टीरिया बन जाता है। दोस्तों अगर आपको ये प्रश्न अच्छे लगे कि मैंने अच्छे से कराया है तो आपको ये वाली श्रृंखला भी, उस जो श्रृंखला चल रही है प्रैक्टिस वाली भाई, उसमें तो आपको अनलिमिटेड प्रश्न मिलेंगे और एक नंबर के प्रश्न मिलेंगे वहाँ। यहाँ पर आपको धीरे धीरे प्रैक्टिस सेट कराना भी ज़रूरी है बीच बीच में, जिससे आपका थोड़ा फ्लो बना रहे, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं इसी प्रकार की वीडियो के साथ अगले लेक्चर में। धन्यवाद।